नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, चैप्टर नंबर पाँच पे पेज नंबर 215 पे दिया गया सवाल नंबर 20 कह रहे हैं। यहाँ पे भी आपको नए साझेदार की पूंजी ज्ञात करनी है। तो यहाँ आपके पास में तीन साझेदार हैं, मीत, जीत और नील, और एक नया साझेदार कौन आ रहा है, हीर, राइट है। तो यहाँ तीन पुराने साझेदार और एक नया साझेदार है। यहाँ पर आपको पूंजी खाते की बाकी दी है, इसके लिए अपने पूंजी खाता, पुनर्मूल्यांकन खाता, रोकड़ खाता और आर्थिक चिट्ठा तैयार करेंगे। चलिए चलते हैं पहले समायोजन के अंदर। तो पहले समायोजन में आपको दिया गया है कि मीत अपने लाभ में से एक बटे आठ और नील अपने भाग में से एक बटे चौबीस भाग हीर के पक्ष में त्याग करेगा। इसका मतलब आपको मीत का और नील का त्याग दिया हुआ है। तो चलिए कैलकुलेशन कर लेते हैं अपने। तो calculation of goodwill of goodwill सबसे पहले अपने करते हैं त्याग का अनुपात दिया हुआ है, किसका त्याग दिया हुआ है, मीत का। मीत कितना दे रहा है, एक बटे आठ भाग, एक बटे आठ, और नील अपने भाग में से, सॉरी अपने भाग का कितना दे रहा है, नील का त्याग कितना है, एक बटे चौबीस, राइट। अब इन दोनों के ऊपर से अपन त्याग का अनुपात निकाल देते हैं। तो सबसे पहले तो अपने समान कर लेते हैं। तो यहाँ एक बटे आठ और कितना है, एक बटे चौबीस। तो यहाँ चौबीस करने के लिए कितने से गुणा करना पड़ेगा, तीन से, ऊपर भी तीन से नीचे भी तीन से। तो ये हो गया तीन बटे चौबीस और ये हो गया एक बटे चौबीस। तो त्याग का अनुपात मिला आपको, त्याग का अनुपात बराबर तीन अनुपात एक। ओके, अब दोनों जिनके त्याग है दोनों के त्याग को प्लस करेंगे तो नए साझेदार का हिस्सा मिल जाएगा। तो नया साझेदार कौन है, हीर का। तो हीर का भाग बराबर, हीर का भाग बराबर मीत का त्याग प्लस नील का त्याग। ओके, दोनों हीर के पक्ष में त्याग कर रहे हैं तो इन दोनों के त्याग को प्लस करेंगे तो नए साझेदार का हिस्सा आपको मिल जाएगा। तो तीन बटे चौबीस प्लस एक बटे चौबीस, तो नया साझेदार का हिस्सा कितना आया, चार बटे चौबीस। क्लियर। तो ये आपको नया साझेदार का हिस्सा मिल गया। तो चलिए आपको ख्याति कितनी दी है, तो देखिए दूसरे समायोजन में क्या लिखा है कि पेढ़ी की ख्याति का मूल्यांकन कितना किया गया है, साठ हजार। यानी ख्याति का मूल्यांकन बराबर कितना दिया गया है आपको? साठ हज़ार। अभी साठ हज़ार में अपने नए साझेदार का हिस्सा निकाल देते हैं। तो नया साझेदार कौन है? हीर। तो हीर के भाग की ख्याति बराबर, हीर के भाग की ख्याति बराबर साठ हज़ार गुणे हीर का हिस्सा कितना है? चार बटे चौबीस। तो साठ हज़ार गुणे चार बटे चौबीस कीजिए, देखिए कितना आया, दस हज़ार। क्लियर। अब वो अपने भाग की ख्याति क्या कर रहा है? रोकड़ में ला रहा है। तो रोकड़ में लाए तो ख्याति की एंट्री क्या होती है? तो सबसे पहले लिखेंगे रोकड़ खाते उधार, रोकड़ खाते उधार ख्याति प्रीमियम खाते का। क्या लिखेंगे? ख्याति प्रीमियम खाते का। कितनी रोकड़ ला रहा है ख्याति के रूप में? दस हजार। ओके, दूसरा रोजनामचा होगा ख्याति प्रीमियम खाते उधार, ख्याति प्रीमियम खाते उधार। और पुराने साझेदार कौन तैयार कर रहे हैं? मीत और नील। तो लिखेंगे मीत खाते का और नील खाते का। क्या करेंगे? अपने ख्याति को त्याग के अनुपात में बांटेंगे। तो ख्याति कितनी है आपकी? दस हजार। त्याग का अनुपात कितना है? तीन अनुपात एक। तो चलिए दस हजार को तीन अनुपात एक में बांटें। तो दस हजार को तीन अनुपात एक में बांटेंगे तो कितना आएगा? पचहत्तर सौ और पच्चीस सौ। ये हो गई टोटल ख्याति कितनी? दस हजार। ओके, तो ये था आपका ख्याति का कैलकुलेशन। चलिए इसकी असर देते हैं अपने पूंजी खाते और रोकड़ खाते में। तो यहाँ पूंजी खाते के जमा तरफ लिखेंगे ख्याति प्रीमियम खाते, ख्याति प्रीमियम खाते करके मीत के अंदर लिखेंगे कितना? पचहत्तर सौ और नील के अंदर कितना लिखेंगे? पच्चीस सौ। दूसरी असर होगी रोकड़ खाते के उधार तरफ, यहाँ लिखेंगे ख्याति प्रीमियम खाते, ख्याति प्रीमियम खाते करके कितना रकम लिखेंगे? दस हजार। ओके, तो ये थी आपकी ख्याति के असर। चलिए तीसरे समायोजन में चलते हैं। विनियोग की बाजार कीमत कितनी है? बावन हजार। तो देखिए अंदर विनियोग आपको कितना दिया है, तो यहाँ संपत्ति लेना की तरफ विनियोग करके अंदर की रकम लिखेंगे तो अंदर आपको कितना दिया है? साठ हजार दिया हुआ है। अब साठ हजार की कीमत क्या हुई? बावन हजार हुई। इसका मतलब क्या हुआ? आठ हजार की क्या हुई? कमी हुई। तो माइनस करेंगे कमी कितना?
आठ हज़ार। यहाँ आ जाएगी आपकी वही कीमत कितनी है? बावन। बाजार कीमत कितनी है? बावन हज़ार। ओके, अब आठ हज़ार की कमी के सामने देखो आपको विनियोग अनामत कितना दिया है। तो विनियोग अनामत आपके पास में कितना है? बीस हज़ार। तो बीस हज़ार विनियोग अनामत है। तो देखिए आपके पास विनियोग अनामत कितना है? बीस हज़ार। बीस हज़ार के सामने आपकी कमी कितनी है? आठ हज़ार। तो आठ हज़ार माइनस कर देंगे अपने अनामत में से, तो बचेगा अनामत कितना? बारह हज़ार। अब बारह हज़ार को क्या करेंगे? अपने पुराने अनुपात में पुराने साझेदार के बीच में बांटेंगे। क्लियर? तो चलिए यहाँ लिखते हैं विनियोग अनामत पूंजी खाते के जमा पक्ष में। विनियोग अनामत बारह हज़ार को पुराना अनुपात कितना दिया है? तीन अनुपात दो अनुपात एक में बांट दो, तो कितना आया पहले का? छः हज़ार, चार हज़ार और इसका कितना आया? दो हज़ार। राइट? ओके, तो अब कमी वहाँ पे पुनर्मूल्यांकन खाते के अंदर लिखने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद लिखा है कारीगर मुआवजा का अठारह हज़ार का दावा मंजूर किया। तो जो मंजूर करे सबसे पहले तो उसको पूंजी दायित्व की तरफ लिखेंगे। तो यहाँ लिखेंगे कारीगर अकस्मात दावा या कारीगर मुआवजा का दावा, दावा कितना मंजूर किया है आपने? अठारह हज़ार। क्लियर? अब अंदर देखिए आपको कारीगर मुआवजा अनामत कितना दिया है? पंद्रह हज़ार। अब पंद्रह हज़ार और यहाँ पे कितना है? अठारह हज़ार, यानी कारीगर अकस्मात मुआवजा में क्या हुई? वृद्धि हुई। तो कारीगर अकस्मात दावा यानी दायित्व, दायित्व में वृद्धि होती है तो आपको क्या होता है? नुकसान होता है। तो पुनः मूल्यांकन खाते के उधार तरफ लिखेंगे कारीगर मुआवजे का दावा कितना वृद्धि हुआ है? तीन हज़ार। क्लियर? फिर यहाँ पर आपको बांटने की जरूरत नहीं है। क्लियर? उसके बाद लिखा है यंत्रों की बाजार कीमत साठ हज़ार है। तो चलिए देखिए यंत्र अंदर कितना दिया है। तो यहाँ लिखेंगे संपत्ति लेना की तरफ यंत्र, यंत्र अंदर आपको कितना दिया है? अस्सी हज़ार। अस्सी हज़ार का कितना हुआ? साठ हज़ार। तो क्या हुई? बीस हज़ार की कमी हुई। तो माइनस करेंगे कमी कितना? बीस हज़ार, बाहर जाने दिया कितना? साठ हज़ार। और कमी हुई इसके लिए पूर्ण मूल्यांकन खाते के उधार तरफ लिखेंगे अपने संपत्ति में कमी यहाँ लिखी जाती है, यंत्र खाते करके लिखेंगे कितना? बीस हज़ार। ओके बेटा। उसके बाद आपको दिया है कि मकान की बाजार कीमत कितनी है? एक लाख छब्बीस हज़ार। तो यहाँ संपत्ति लेना की तरफ लिखेंगे मकान। सबसे पहले देखें अंदर कितना दिया है मकान, तो अंदर मकान दिया है आपको एक लाख। अब एक लाख का कितना हुआ? एक लाख छब्बीस हज़ार, यानी क्या हुई? सीधी सीधी वृद्धि हुई। तो यहाँ करेंगे वृद्धि कितना? छब्बीस हज़ार। ये हो गया टोटल कितना? एक लाख छब्बीस हज़ार। ओके, वृद्धि हुई यानी पुनः मूल्यांकन खाते के जमा तरफ, क्योंकि आपको लाभ हुआ। तो यहाँ मकान खाते करके कितना लिखेंगे? छब्बीस हज़ार। ओके, संपत्ति में वृद्धि पूर्ण मूल्यांकन खाते के जमा पक्ष में लिखेंगे। उसके बाद लिखा है कि हीर पूंजी के रूप में पचास हजार रोकड़ में लाएगा। तो हीर कौन है? नया साझेदार है। ओके, तो नया साझेदार की पूंजी सबसे पहले रोकड़ खाते के उधार तरफ यहाँ लिखेंगे हीर खाते करके कितनी पूंजी ला रहा है वो? पचास हजार, राइट। तो पचास हजार यहाँ पे लिख देंगे। और दूसरी असर कहाँ पे होगी? पूंजी करके यहाँ अपने तीनों का नाम लिख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पूंजी खाते में अपने दर्शाया नहीं है तो डायरेक्ट यहाँ लिख लेते हैं। आप चाहो तो पूंजी खाता भी चारों का बना के आप उसमें भी लिख सकते थे। मीत, जीत, नील और ये आ गया हीर। ओके, तो यहाँ आगे इसकी पूंजी कितनी? पचास हजार। ओके, ये हो गई नई साझेदार की पूंजी। उसके बाद आपको क्या दिया है कि हीर की पूंजी को आधार मानकर अन्य साझेदार की पूंजी नए लाभ हानि के प्रमाण में रखनी है। तो इसका मतलब क्या कि आपको नया लाभ हानि का अनुपात ज्ञात करना पड़ेगा। तो चलिए देखिए नया अनुपात ज्ञात करते हैं। तो आपके पास में त्याग के अनुपात का सूत्र क्या होता है बेटा? त्याग के अनुपात का सूत्र होता है त्याग का अनुपात बराबर पुराना भाग माइनस नया भाग। ओके, ये सूत्र था किसका? त्याग के अनुपात का। अब आपके पास त्याग है और पुराना है, नया नहीं है, तो नया अनुपात का सूत्र क्या आ जाएगा? तो नया अनुपात बराबर पुराना भाग माइनस त्याग, माइनस क्या आ गया? त्याग आ गया, राइट। अब देखिए यहाँ पे आपके पास दो का त्याग है, मीत का और नील का। तो सबसे पहले मीत और नील का निकाल लेते हैं अपने। तो यहाँ लिखेंगे मीत का नया भाग बराबर, तो पुराना आपको कितना दिया है? तीन अनुपात दो अनुपात एक, राइट। तो पुराना उसका कितना है? तीन बटे छः माइनस त्याग, तो त्याग कितना है मीत का? तो तीन बटे चौबीस, तो यहाँ अपने लिख देते हैं तीन बटे चौबीस। क्लियर? क्रॉस गुणाकार कर दे, चौबीस तिया कितना हो गया? बहत्तर, और छः तिया कितना हो गया? अठारह, और बटे में करेंगे छः चौक चौबीस, छः दो बारह, तेरह और चौदह, तो ये आ गया चौपन बटे एक सौ चौवालीस। क्लियर हो गया? अब अपने किसका निकालेंगे, किसका त्याग दिया है? नील का। तो यहाँ लिखेंगे नील का भाग बराबर नील का नया भाग बराबर, तो नील का पुराना कितना है? एक बटे छः माइनस त्याग कितना है इसका? एक बटे चौबीस, क्रॉस गुणाकार कर दो, चौबीस एका चौबीस, छः एका छः, छः गुणे चौबीस किया तो कितना आया? एक सौ चौवालीस। तो ये आ गया आपका अठारह बटे कितना? एक सौ चौवालीस। क्लियर? अब आपके पास दो जो साझेदार है, कौन? जीत का और हीर का। तो जीत का पुराना भाग ही दिया हुआ है, तो जीत का नया भाग अपने निकालेंगे। तो जीत का पुराना भाग कितना है? दो बटे छः। तो जीत का नया भाग बराबर, ध्यान से देखिएगा बेटा, पुराना भाग कितना है? दो बटे छः। ओके, अब देखिए सबके नीचे क्या है? वन फोर्टी फोर है। देखिए यहाँ दोनों के नीचे एक सौ चौवालीस है, तो यहाँ एक सौ चौवालीस करने के लिए कितने से गुणा करना पड़ेगा? अड़तालीस से गुणा करना पड़ेगा। कितने से गुणा होगा यहाँ पर? फोर्टी एट से होगा। आठ छः अड़तालीस, छः चौक चौबीस, नहीं एक सौ चौवालीस है ना, एक सौ चौवालीस गुणे अपने कर देते हैं छः उन्नीस बारह, छः चौक चौबीस, कितने से? ट्वेंटी फोर से गुणा करना पड़ेगा, सॉरी कितने से करेंगे? चौबीस से। तो चौबीस का गुणाकार ऊपर से भी होगा, तो ये हो गया फोर्टी एट डिवाइडेड बाय कितना? One forty four. क्लियर? अड़तालीस भागे एक सौ चौवालीस आ गया। अब अपने पास में किसका है? हीर का। तो हीर का भाग आपको दिया हुआ है कितना? चार बटे चौबीस। अब इसको करने के लिए समान कितने से गुणा करना पड़ेगा? छः से, तो ऊपर भी गुणाकार कितने से होगा? छः से, छः चौक चौबीस बटे एक सौ चौवालीस। ओके, अब चलिए नया अनुपात सबका साथ में लिख लेते हैं अपने। नया अनुपात बराबर सबसे पहले लिखते हैं अपने मीत का, तो मीत का कितना आया? चौपन अनुपात। फिर किसका है? जीत का, तो जीत का कितना आया? अड़तालीस अनुपात। फिर किसका है? नील का, तो नील का कितना आया? अठारह अनुपात। फिर हीर का कितना है? चौबीस। क्लियर? अब उसको चाहे तो आप काट सकते हो एक ही संख्या से, न काटना चाहो तो आप चौपन अनुपात अड़तालीस अनुपात अठारह अनुपात चौबीस रख सकते हो। क्लियर? सब देखने के लिए, क्रॉस चेकिंग करने के लिए सबके नीचे वन फोर्टी फोर है, तो इसका टोटल वन फोर्टी फोर होना चाहिए। तो आठ चार बारह, पाँच चार नौ और एक दस, एक सौ दो, आठ चार बारह, तीन, ये हो गया चौबीस और ये कितना? अठारह, तो आठ चार बारह तेरह चौबीस और एक सौ चौवालीस हो गया। तो फिफ्टी फोर अनुपात अड़तालीस अनुपात अठारह अनुपात कितना आया? चौबीस। ये नया अनुपात आया, राइट है। अब इसको आप चाहे तो काट कर छोटा भी कर सकते हो। ओके, जैसे अपने छः से काटे तो छः नवा चौवालीस, आठ छः अड़तालीस, छः तीन अठारह और छः चौक चौबीस। ओके, अब देखिए क्या दिया, हीर की पूंजी को आधार मानना है। तो हीर की पूंजी कितनी है आपके पास? तो हीर की पूंजी बराबर कितना दिया है आपके पास? पचास हज़ार।
पचास हज़ार की हीर की पूंजी दी है। अब इसको मान आधार मानकर अन्य साझेदार की पूंजी आपको क्या करनी है, ज्ञात करनी है। क्लियर? तो सबसे पहले अपने किसका ज्ञात कर देते हैं, नया पुराना साझेदार कौन है, मीत का। तो चलिए हीर का भाग कितना है, तो हीर का भाग देखिए यहाँ पे कितना है, चार, नौ आठ सत्रह, सत्रह तीन इक्कीस, इक्कीस और चार पच्चीस, ओके, बीस और चौबीस। तो चार बटे चौबीस भाग में इनका भाग कितना दिया है, पचास हज़ार दिया हुआ है, पचास हज़ार, ओके। तो अपने निकालते हैं कि इसका सबसे पहले मीत का, तो मीत का भाग कितना है, नौ बटे चौबीस, तो नौ बटे चौबीस भाग में कितना, ओके। तो क्या करेंगे अपने, पचास हज़ार गुणे नौ बटे कितना करेंगे, चौबीस गुणे चौबीस भागे कितना करेंगे, चार। तो चलिए पचास हज़ार गुणे नौ बटे चौबीस गुणे चौबीस भागा चार करेंगे तो इसका भाग कितना आया, एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ। क्लियर आया? ये किसकी पूंजी आ गई आपकी, मीत की पूंजी आ गई। तो मीत की पूंजी आ गई। अब मीत की पूंजी के बाद अपने बात करते हैं किसकी, नील की पूंजी और जीत की पूंजी। तो ऐसे ही करेंगे अपने, लिखते हैं जीत की पूंजी बराबर, बिल्कुल सिंपल हो गया। आप उसका भाग लिख दीजिए, पचास हज़ार गुणे यहाँ कितना है, नौ बटे चौबीस के बदले इसका भाग कितना है, आठ बटे चौबीस गुणे चौबीस भागे चार। तो जीत की पूंजी कितनी आई, चलिए बताइए। तो चौबीस से चौबीस कर दिया, चार दूनी आठ, और ये हो गया एक लाख। कितना आया, एक लाख। अब अपने नील की ज्ञात कर लेते हैं, तो लिखेंगे नील की पूंजी बराबर, ये मैंने आपको पहले भी सिखाया है, किसी एक साझेदार के हिस्से के ऊपर से अन्य साझेदार की पूंजी निकालनी हो तो इसका भाग कितना है, तीन बटे चौबीस गुणे चौबीस भागे चार, चौबीस से चौट कर गया, ये आ गया आपका सैंतीस हज़ार पाँच सौ। ओके, तो ये आपके आ गई नए साझेदार की, सॉरी अन्य साझेदार की अंतिम पूंजी। इस अन्य पूंजी को अपने कहाँ पे लिखेंगे, पूंजी खाते के जमा पक्ष में यहाँ लिखेंगे से, सॉरी उधार पक्ष में शेष आगे ले गए। क्या करके लिखेंगे, शेष आगे ले गए। मीत की पूंजी कितनी आई थी, तो मीत की पूंजी थी एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, इसके एक लाख और इसका एक सैंतीस हज़ार पाँच सौ। यहाँ लिखेंगे एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, फिर एक लाख और इसका कितना आया सैंतीस हज़ार पाँच सौ। ओके, ये कि ये पूंजी जाएगी पूंजी खाते के पूंजी दायित्व की तरफ। यहाँ लिखेंगे एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ, इसका कितना आया था एक लाख, इसका कितना आया था सैंतीस पाँच सौ, और ये पचास हज़ार थी, तो चारों की पूंजी को क्या प्लस कर दो तो ये कितना हो गया तीन लाख। ओके, चलिए अब सिंगल सिंगल एंट्री कर लेते हैं। सबसे पहले पूंजी, पूंजी खाते के जमा पक्ष में शेष आगे लाए, कितना दिया है आपको? एक लाख पचहत्तर हज़ार और पचास हज़ार। तो यहाँ लिखेंगे एक लाख, यहाँ लिखेंगे पचहत्तर हज़ार, यहाँ लिखेंगे पचास हज़ार। फिर दिया है सामान्य अनामत, तो अनामत को तो क्या करते हैं अपने बांटते हैं, तो चलिए यहाँ बांट देते हैं सामान्य अनामत को। कौन से अनुपात में बांटना है? तीन अनुपात दो अनुपात एक। तो चलिए बांटिए। सामान्य अनामत कितना दिया है? बारह हज़ार। बारह हज़ार को बांटेंगे तो कितना आएगा? छः हज़ार, चार हज़ार और दो हज़ार। फिर आपको दिया है विनियोग अनामत, तो विनियोग अनामत हो चुका है। कारीगर मुआवजा अनामत भी हो गया। कारीगर लाभ भाग फंड और कारीगर बचत खाता, ये दोनों दायित्व है, तो दायित्व की तरफ लिखेंगे कारीगर लाभ भाग फंड और उसके नीचे कारीगर बचत खाता। ध्यान रखना कारीगर अकस्मात मुआवजा अनामत जो है वो अनामत है, बाकी कारीगर लाभ भाग फंड और कारीगर बचत खाता जो है वो अपने लिए क्या है? दायित्व है। दायित्व होने से उसको पूंजी दायित्व की तरफ लिखेंगे। कितना है? पंद्रह हज़ार और ये कितना है? पैंतीस हज़ार। कारीगर बचत खाता सॉरी चालीस हज़ार दिया है, तो यहाँ लिख देंगे चालीस हज़ार और यहाँ कितना दिया है? Thirty five thousand. Okay, ये हो गया फोर्टी थाउजेंड। उसके बाद दिया लेनदार, तो लेनदार भी दायित्व की तरफ आएगा, तो यहाँ लिख लेते हैं लेनदार। लेनदार कितना दिया है आपको? तेईस हज़ार। कितना है? तेईस हज़ार। क्लियर। अब चलिए संपत्ति लेना की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मकान, तो मकान हो चुका है, यंत्र भी हो चुका है, विनियोग भी हो गया, देनदार बाकी है तो जो बाकी है उसको लिख लेते हैं। तो यहाँ लिखेंगे देनदार, तो देनदार कितना है आपके पास में? चालीस हज़ार। उसके बाद दिया स्टॉक, स्टॉक भी लिखना बाकी है तो स्टॉक भी लिख लेते हैं, कितना है? चौंसठ हज़ार। और उसके बाद ये रोकड़ की बाकी, तो रोकड़ की बाकी रोकड़ खाते के उधार तरफ प्रारंभिक बाकी होती है वो, शेष आगे लाए कितना है? छब्बीस हज़ार, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। क्लियर हो गया। उसके बाद आपको देखो क्या दिया हुआ है कि लास्ट का समायोजन में देखो हीर की पूंजी को आधार मानकर अन्य साझेदार की पूंजी ज्ञात करनी है और आवश्यक असर रोकड़ में करनी है। यानी जब अपने पूंजी खाता बंद करेंगे तो उस समय जो डिफरेंस आए वो रोकड़ खाते लिखना है। तो चलिए सबसे पहले पूर्ण मूल्यांकन खाता बंद कर लेते हैं। तो पूर्ण मूल्यांकन खाते का यहाँ का टोटल हो गया कितना? छब्बीस हज़ार। यहाँ का कितना है? तेईस हज़ार। तो ये क्या आ गया आपका? लाभ आ गया। लाभ को पुराने साझेदारों के बीच में पुराने अनुपात में क्या करना है? बांटना है। तो यहाँ नाम लिख लेते हैं मीत, जीत और नील। पुराना अनुपात कितना दिया है? तीन अनुपात दो अनुपात एक। तो तीन हज़ार को तीन अनुपात दो अनुपात एक में क्या करें? बांट दें। तो चलिए बांटिए, कितना आया बेटा? पंद्रह सौ, दूसरे का एक हज़ार और तीसरे का आया कितना? पाँच सौ। ओके, अब इसको ले जाएंगे अपने कहाँ पर? पूंजी खाते के जमा पक्ष में। यहाँ लिखेंगे पुनः मूल्यांकन खाते, आप ब्रैकेट में लाभ करके भी लिख सकते हो। पंद्रह सौ, एक हज़ार और ये हो गया पाँच सौ। क्लियर? अब चलिए इसका जो डिफरेंस निकालेंगे उसको अपने को कहाँ से खाते ले जाना है? रोकड़ खाते। तो सबसे पहले अपने टोटल करते हैं दोनों तरफ, पहले तो रोकड़ खाता करके टाइटल दे देते हैं। यहाँ रोकड़ खाते और यहाँ पे भी दे दो रोकड़ खाते। तो मीत का टोटल करो, चलिए मीत का टोटल करो तो जमा पक्ष का कितना आया बोलो? एक लाख इक्कीस हज़ार। कितना आया? एक लाख इक्कीस हज़ार। अब एक लाख इक्कीस हज़ार में से एक बारह पाँच सौ घटाओ, कितना बचा? आठ हज़ार पाँच सौ इस तरफ बच रहा है, तो यहाँ रोकड़ खाते करके लिख दिया। चलिए जीत का टोटल करो, तो जीत का यहाँ का टोटल ज़्यादा हो रहा है, तो जिस तरफ टोटल ज़्यादा हो रहा है तो उसके विरुद्ध साइड डिफरेंस आएगा। तो यहाँ कितना है? एक लाख, इसका एक लाख इक्कीस हज़ार लिख लेते हैं। अब एक लाख में से घटा घटा दो बेटा, पिचहत्तर हज़ार, चार हज़ार, चार हज़ार, दस हज़ार, कितना बचा? सोलह हज़ार। कितना आया? सोलह। तो यहाँ लिख लेते हैं सोलह हज़ार। क्लियर? चलिए अब नील का कीजिए, तो नील का कौन सी तरफ ज़्यादा हो रहा है? तो नील का टोटल हो रहा है जमा तरफ, कितना हो रहा है? सत्तावन हज़ार, फिफ्टी सेवन थाउजेंड। तो यहाँ लिख लेते हैं फिफ्टी सेवन, इसका लिख लेते हैं एक लाख। अब सत्तावन हज़ार में से सैंतीस पाँच सौ क्या कर दो, घटा दो, कितना आया? उन्नीस पाँच सौ। ओके, यहाँ लिख लेते हैं फिफ्टी सेवन थाउजेंड, राइट। अब देखिए रोकड़ खाते में असर कैसे करते हैं। तो रोकड़ खाते में जब एक खाते में से दूसरे खाते में रकम जाती है तो उधार का जमा, जमा का उधार होता है। तो ये दोनों उधार तरफ है तो ये जमा तरफ जाएंगे। नाम लिखेंगे अपने मीत खाते या मीत के पूंजी खाते करके भी लिख सकते हो आप, और नील खाते। तो मीत खाते कितना है? आठ हज़ार पाँच सौ, यहाँ आ गया उन्नीस हज़ार पाँच सौ। और जीत का जमा तरफ आ रहा है तो ये उधार तरफ जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे जीत खाते करके कितना? सोलह हज़ार। ओके, चलिए अब रोकड़ खाता बंद करो। तो रोकड़ खाते का यहाँ का टोटल करो कितना? छब्बीस, दस, पचास और सोलह को टोटल किया तो कितना आया? एक लाख दो हज़ार। इसमें से माइनस करो ये दोनों, कितना आया बेटा? चलिए चौहत्तर हज़ार। कितना आया? चौहत्तर हज़ार। इसको करके लिखेंगे शेष आगे ले गए। क्लियर? ये रोकड़ खाते की अंतिम बाकी आई। अब इस अंतिम बाकी को ले जाएँगे अपने कहाँ पर? आर्थिक चिट्टे के पूंजी दायित्व पक्ष में, और दोनों तरफ का टोटल करेंगे। अपना टोटल कैसा आना चाहिए? समान आना चाहिए। जैसे आप रोकड़ खाते की ये बाकी लिखोगे, दोनों पक्षों का योग क्या हो जाएगा? समान हो जाएगा। चलिए सबसे पहले पूंजी दायित्व का टोटल करें, कितना हुआ बेटा? तो पूंजी दायित्व का टोटल हो रहा है कितना बेटा? चार लाख सोलह हजार। तो संपत्ति लेना का भी टोटल कितना होना चाहिए? चार लाख सोलह हजार। ओके, तो इस प्रकार आप किसी एक साझेदार की पूंजी को आधार मानकर अन्य साझेदार की पूंजी भी ज्ञात कर सकते हो। फिर आपके पास में यदि पुराना और त्याग हो तो नया अनुपात भी ज्ञात कर सकते हो। नया अनुपात ज्ञात करो तो उसका सूत्र याद रखना है, पुराना माइनस त्याग, राइट है। जिनका नहीं दिया तो उनका समान कर लेना है आपको, और इस प्रकार नया अनुपात ज्ञात कर लेना है। और किसी एक साझेदार की पूंजी को मान आधार मानकर किसी अन्य साझेदार की पूंजी भी आप डायरेक्ट भी ज्ञात कर सकते हैं। इस प्रकार कैलकुलेशन करके भी कर सकते हैं। ओके, होप सो कि आपको ये सवाल समझ में आ चुका होगा, राइट है। इससे रिलेटेड और भी उदाहरण दिए हुए हैं, उसकी प्रैक्टिस करना। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।